हाय गाइस, तो सेकंड आपका DSE होने वाला है जो कि आपका न्यूक्लियर एंड Particle Physics। इसमें आपकी लैब नहीं है, ओनली थ्योरी पेपर है और आपकी ट्यूट, जिसको ट्यूटोरियल बोलते हैं। इसमें जस्ट ट्यूटोरियल का मतलब ये होता है कि आपको, हम्म, हफ्ते में एक दिन आपकी प्रैक्टिस सीट सॉल्व कराई जाएगी हर एक कॉलेज में और वो काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, राइट। सो ट्यूटोरियल होने वाला है और थ्योरी पेपर में कितनी यूनिट है वो चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे आगे चलकर। तो सबसे पहले अगर मैं यूनिट <clears throat> फर्स्ट की बात करूँ तो वो है आपकी जनरल प्रॉपर्टीज़ एंड न्यूक्लियाई, जो कि आप लोग जानते हो, बेसिक जानते हो, बट इसमें आपको ऐसी नई चीज़ें देखने को मिलेंगी जो आपने शायद आई थिंक पढ़ी नहीं होंगी पहले। तो सबसे पहले आपको पढ़ना है कि न्यूक्लियस के अंदर क्या चीज़ें होती हैं वो, और उनकी इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टीज़ पढ़े पढ़े पढ़ोगे। Quantitative facts about mass, radii and charge density, matter density, experimental determination of each, मतलब, अ, मास और radius, charge density, matter density का जो भी एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन था, इसमें आपको वही चीज़ डिस्कस करनी है। इसके बाद आप लोग बाइंडिंग एनर्जी आप लोग जानते ही हो, तो बाइंडिंग एनर्जी के बारे में पढ़ेंगे। साथ ही साथ पढ़ेंगे आप लोग एवरेज बाइंडिंग एनर्जी कैसे निकालते हैं और इसका मास के नंबर के साथ क्या वेरिएशन होता है, वो चीज़ भी आप लोग डिस्कस करेंगे, right. Night, last thing, main features of binding energy versus mass number, जो कि आप लोग जानते हो पहले से, जिसको एन जेड प्लॉट भी कहते हैं। Angular momentum, parity, momentum, magnetic, electric moments. तो बेसिक है न्यूक्लियर का, पहले सबसे पहले आप लोग वही सीखेंगे। तो यूनिट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इसके रिगार्डिंग आपकी आगे वाली यूनिट्स भी डिपेंडेंट हैं इस पर, तो यूनिट अच्छे से करना ही वाले। नाउ सेकेंड यूनिट है जिसमें आपको nuclear models, different different types के मॉडल्स पढ़ने हैं न्यूक्लियस के रिगार्डिंग। जैसे लिक्विड ड्रॉप मॉडल पढ़ा होगा आपने क्वांटम में, इसमें जो भी सेम भी एम्पिरिकल फार्मूला निकल के आता है वो, and significance of its various terms, जो भी एम्पिरिकल फार्मूले में टर्म्स आते हैं वो चीज़ आप लोगों को ठीक है करनी है कि क्या क्या निकल के आती है चीज़ें। Condition for nuclear stability and nuclear separation energy क्या होती है वो चीज़। नाउ सेकेंड मॉडल है आपका फर्मी गैस मॉडल, जिसमें आपको degenerate fermions gas, nuclear symmetry potential in Fermi gas के बारे में पढ़ना है। साथ ही साथ ऐसा पढ़ना है evidence of nuclear shell structure and the basic assumption of shell model. तो तीन मॉडल आपको इस यूनिट में कवर करने हैं और क्वेश्चन आते हैं इससे। Now unit third, radioactivity decay, पहले से पढ़े हो फिर भी आप लोग ये चीज़ पढ़ोगे यहाँ पर। इसमें आपको पढ़ना है डिके रेट एंड इक्विलिब्रियम, जो भी आपके दो टाइप के इक्विलिब्रियम है, सेलुलर एंड ट्रांसिएंट, इसके बारे में पढ़ोगे। अल्फा डिके के अंदर आपको चीज़ें पढ़नी है कि अल्फा डिके प्रोसेस होती कैसे है, theory of alpha emission, gamma factor and Geiger Nuttall law important है। अल्फा डिके स्पेक्ट्रो Spectroscopy and decay chains. इसके बाद आती है आपकी बीटा डिके की बात। तो बीटा डिके में आपको एनर्जेटिक ऑफ बीटा डिके, जिसमें बीटा स्पेक्ट्रम भी पढ़ना है, positron emission, electron capture, neutron hypothesis. तो ये तो बीटा डिके के अंदर की बात हुई। अब बात करते हैं गामा डिके की। तो गामा डिके में आपको पढ़ना है गामा रेज क्या होती हैं, emission of excite, emission from excited state of the nucleus and kinematics internal conversion. तो ये भी एक इम्पोर्टेंट यूनिट होने वाली है जिसमें अल्फा बीटा या गामा डिके से रिगार्डिंग आपको क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मिलते हैं। Now unit four, unit four जो कि रिलेटेड है आपके न्यूक्लियर रिएक्शन के रिगार्डिंग, जिसमें आपको टाइप्स ऑफ रिएक्शन पढ़ना है, unit of related physical quantities जो भी आपकी इसमें रिएक्शन के अंदर आएंगे, डॉटर, पेरेंट, जो भी सब पार्टिकल्स जो भी है वो चीज़ें आप लोग डिस्कस करोगे। कंजर्वेशन लॉ में आपको मोमेंटम कंजर्वेशन, एनर्जी कंजर्वेशन, ये चीज़ें आप लोग डिस्कस करोगे और साथ ही साथ आपको पढ़ना काइनेमेटिक्स ऑफ रिएक्शंस, रेट निकालना, ये चीज़ें। क्यू वैल्यू क्या होती है रिएक्शन की, रिएक्शन रेट क्या होता है, reaction cross section important topic है, ठीक है। Concept of compound and direct reaction, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाले हैं कि दोनों रिएक्शन क्या होती हैं, दोनों में डिफरेंस क्या होता है। लास्ट रिएक्शन है आपकी रेजोनेंस रिएक्शन एंड साथ ही साथ पढ़ेंगे कूलम स्कैटरिंग, जिसमें आपको रदरफोर्ड स्कैटरिंग पढ़नी है। कूलम स्कैटरिंग आपकी और भी तरीके की होती है, बट आपको इस यूनिट फोर में सिर्फ रदरफोर्ड स्कैटरिंग के बारे में डिस्कस करना है। Now fifth unit, fifth unit में आपकी थोड़ी सा यूनिट बड़ी है बट इंपॉर्टेंट है। Interaction of nuclear radiation with matter, जो भी आपकी रेडिएशन अल्फा बीटा गामा जो भी निकलते हैं वो मैटर के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं, वो चीज़ें आप लोग इसमें डिस्कस करोगे। जिसमें आपको सबसे पहली चीज़ पढ़नी की energy loss due to ionization, जो कि इम्पोर्टेंट है। लास्ट सेम में आया था, लास्ट सेम मतलब लास्ट ईयर में जो क्वेश्चन आया था वो आया था ब्लैक बेथे ब्लॉक फार्मूला, सॉरी। इसमें आपको डेरिवेशन आता है। इसके बाद दूसरा आपका है कि energy loss of electron and Cherenkov radiation, वो आपका प्रोनाउंसिएशन है जो भी आपको ठीक लगे, लेकिन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Gamma ray interaction with matter, जिसमें आपको photo electric effect, Compton scattering, pair production जो आप लोग पढ़ चुके हो, बट इसमें पढ़ना है। फिर साथ में पढ़ना है आपको अगला जो आपका रेडिएशन है वो न्यूट्रॉन इंटरेक्शन विथ मैटर, ठीक है। इसके बाद अब इंटरेक्शन हो गया तो अब डिटेक्शन की बारी आती है, तो जिसमें आपको पढ़ना है डिटेक्टर फॉर न्यूक्लियर रेडिएशन, जिसमें आपको पढ़ने का गैस डिटेक्टर, गैस डिटेक्टर में पढ़ना है estimation of electric field, mobility of particle for ionization chamber and G M counter, ठीक है। इसके साथ पढ़ना है आपको बेसिक प्रिंसिपल ऑफ, अ, वो scintillation detectors and construction of PMT important है। सेमीकंडक्टर डिटेक्टर में आपको सिलिकॉन और जर्मेनियम को पढ़ना है इसके साथ, और आपको पढ़ना है न्यूट्रॉन डिटेक्टर भी, ठीक है। नाउ लास्ट सब यूनिट आती है आपकी पार्टिकल एक्सेलेरेटर्स, जिसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एक्सेलेरेटर्स देखने को मिलते हैं, पहले भी पढ़ चुके हो। तो सबसे पहले कि आपको इंडिया में एक्सेलेरेटर्स की फैसिलिटी कहाँ कहाँ पर, वो चीज़ें आपको डिस्कस करनी है, जिसमें आपको वान डी ग्राफ जनरेटर भी पढ़ना है एंड वान डी ग्राफ और टेंडम एक्सेलेरेटर्स में डिफरेंस क्या है, वो चीज़ आपको आनी चाहिए। इसमें एक क्वेश्चन आता है I think silicon से regarding S I O two I think material use करते हैं, तो थोड़ा सा एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इन शॉर्ट। लीनियर एक्सेलेरेटर में आपको साथ ही साथ आपको साइक्लोट्रॉन सिंक्रोट्रॉन पढ़ना है आपको, principle, construction, working and advantage और डिसएडवांटेज। तो इस यूनिट से एक क्वेश्चन बनता है जो कि आपके हो सकता है साइक्लोट्रॉन्स रिगार्डिंग, वान डी ग्राफ्स रिगार्डिंग बता आता तो है। Now unit six particle physics important unit है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से आपको चीज़ें डिस्कस करनी है कि पार्टिकल इंटरेक्शन, ठीक है, जिसमें आपको फोर्सेस के बारे में पढ़ना है कि कितने टाइप के फोर्स होते हैं, उसमें क्या डिफरेंट तरीके से वो डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, ये चीज़ें आप लोग डिस्कस करोगे। Basic features of cosmic rays, types of particles and its families, ठीक है। कंजर्वेशन लॉस पढ़ना जिसमें आपको एनर्जी और momentum, angular momentum, parity, baryon number, lepton number, isospin strangers, मतलब ये चीज़ आप लोग सीखोगे इसके अंदर कि लेप्टॉन क्या होते हैं, बेरॉन, ये सारी चीज़ें, राइट। साथ ही साथ आपको पढ़ना है कॉन्सेप्ट ऑफ क्वार्क मॉडल और colour quantum number and gluons. Concept of quark model आता है पेपर में, तो आप लोग इसको थोड़ा सा अच्छी तरीके से करोगे। नाउ बात करते हैं आप लोग इसकी क्या बोलते हैं बुक्स की, कि आपको बुक्स कौन कौन सी फॉलो करनी है और कौन कौन सी ठीक रहेंगी। तो अगर यूनिवर्सिटी लेवल पे जाते हो तो एस एन घोषाल अच्छी बुक है। एंड, uh, इसके बाद आप लोग थोड़ी बहुत अगर पढ़ना चाहो तो ये भी बुक ठीक है, डी जे ग्राफिक्स। और इसके बाद जो टीचर सजेस्ट करते हैं वो आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगी, आई थिंक मैं इसमें अपलोड कर दूंगा। तो ये तो हो गई बुक्स की बात, राइट। तो आप लोग इस पेपर को थोड़ा अच्छे से करिएगा, क्योंकि इससे रिगार्डिंग आपको जैम में भी काफ़ी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो अब बात करते हैं मटेरियल कहाँ से मिलेगा, राइट। तो मटेरियल आपको मिलेगा इसके डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में एक telegram channel की लिंक भी होगी, तो उसको आप लोग ज्वाइन कर लेना। हो सकता है वहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाएँ टाइम से, और यहाँ पे थोड़ा अपलोड करने में टाइम मिले, बट हाँ मैं ट्राई करूँगा कि इसमें सारी चीज़ें हो जाएंगी। तो उम्मीद है गाइस ये आप लोग अच्छे से पेपर को कंप्लीट करेंगे और ये सेमेस्टर आपका अच्छा जाएगा। मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट और खुश रहना। Bye bye, take care.